हेलो दोस्तों, welcome to our YouTube channel JPSC with Aman. मैं अमन आप लोगों के लिए फिर से इम्पोर्टेंट क्लास लेके आया हूं। जितने भी semester 6 के स्टूडेंट हैं and politicalscience core paper 13 के हैं, आपको बता दें यह क्वेश्चन आप लोगों को एग्जाम में छपने वाला है, तो इस क्वेश्चन को आप अच्छी तरह से सुनिए और देखिए। अगर इसका फ्री में पीडीएफ प्राप्त करना है आप टेलीग्राम में jpscwithaman या तो व्हाट्सएप ग्रुप से प्राप्त कर सकते हैं। I hope यह वीडियो आप लोगों को बहुत अच्छा लगेगा, because क्योंकि इसमें मेरा मेहनत है और हम कोशिश करते हैं कि हर बार बेहतरीन वीडियो और अच्छा से आपको समझाने की कोशिश करते हैं। आप लोग सुनिए, I hope आपको समझ में भी आएगा। ठीक है, चलिए कोई नहीं, टाइम को वेस्ट नहीं करना है। आज की इम्पोर्टेंट क्वेश्चन को हम लोग देखते हैं। सामाजिक एवं राजनीतिक परिवर्तन क्या है? भाई देखो, सामाजिक परिवर्तन और राजनीतिक परिवर्तन को पहले समझाऊंगा, उसके बाद ये दोनों में राजनीतिक, सामाजिक और राजनीतिक परिवर्तन में गांधी का, गांधी जी का दृष्टिकोण क्या था, उनका कहना क्या था, इसके बारे में भी मैं समझाऊंगा। ठीक है, सबसे पहले आपको मोस्ट इम्पोर्टेंट चीज़ बताऊं। देखो करना क्या है कि कोई भी आंसर तुम स्टार्ट करो, ठीक है, एग्जाम में, तो भाई इंट्रोडक्शन से स्टार्ट करो, थोड़ा सा मोटिवेट करो एग्जामिनर की मार्क्स दे आके मुझे बीस में कम से कम 18 नंबर दे, है ना, नहीं तो एवरेज मार्किंग 12-13 सबको बैठा देता है। इसलिए कोशिश करो कि अच्छा से थोड़ा लिखने का। ठीक है, कोशिश करता हूँ हर एक वीडियो में आप लोगों को समझाने का कि लिखो भाई इस तरह से, ताकि आपका नंबर अच्छा से आए। चलो देखते हैं सामाजिक परिवर्तन क्या है परिचय में। देखो, सामाजिक परिवर्तन दो शब्दों से मिलकर बना है, आप लोग देख रहे हैं, समाज और परिवर्तन। समाज का अर्थ अलग होता है भाई, देख आराम से समझना। समाज का अर्थ केवल व्यक्ति का समूह नहीं है, ठीक है, ध्यान से देखो, समूह नहीं है मतलब ग्रुप नहीं है, बल्कि समूह में रहने वाले व्यक्तियों के आपस में संबंध है भाई, एक दूसरे का रिलेशन है, ठीक है, और उन संबंधों से संगठित रूप को ही समाज कहते हैं। जो संबंध है, रिलेशन है, उससे बना हुआ एक ग्रुप, संगठित रूप, मिला हुआ चीज़, उसी को हम लोग क्या कहते हैं, समाज कहते हैं। समाज सामाजिक संबंधों का क्या है, जाल है। देखो कितना इजी लैंग्वेज में लिखे भाई, कोई हार्ड है नहीं है। अब देखो परिवर्तन का भी अर्थ समझो, बदलाव अर्थात पहले की स्थिति में बदलाव, अर्थात पहले की स्थिति में आज की स्थिति में आज आने वाले अंतर या बदलाव को ही परिवर्तन कहते हैं। तो समाज का मतलब तुम समझ गए, परिवर्तन का मतलब समझ गए, तो क्या सामाजिक परिवर्तन नहीं समझ सकते? समझे ना कि समाज में होने वाले परिवर्तन को क्या कहते हैं, सामाजिक परिवर्तन कहते हैं। तो इसी प्रकार से हम समाज के सामाजिक परिवर्तन को समझा सकते हैं। थोड़ा मोटिवेट लाइन लिखो, कैसा लगा? अच्छा लगा? अब देखो राजनीतिक परिवर्तन भी तुम जल्द अच्छा से समझ जाओगे। देखो पहले तो तुमको राजनीतिक परिवर्तन क्या होता है वो राजनीतिक जानो, फिर परिवर्तन का मतलब बदलना, बदलाव, वो तो हम लोग जानते हैं। तो पहले राजनीति का मतलब समझो। तो राजनीति को इंग्लिश में क्या कहते हैं? पॉलिटिक्स कहते हैं, जिसका अर्थ होता है नगर राज, एक नगर का पूरा क्षेत्र। जब दो या दो से अधिक व्यक्ति आपस में सत्ता प्राप्ति के लिए, जैसे लीडर बनने के लिए, नेता बनने के लिए, मुखिया बनने के लिए, एमएलए बनने के लिए आपस में संघर्ष करते हैं, तो उसे क्या कहते हैं? राजनीति कहते हैं भाई, कहते हैं ना। तो राजनीति हो गया। अब राजनीति जब अगर समझ गए तो आप परिवर्तन को समझो। तो परिवर्तन का अर्थ होता है बदलाव, अर्थात पहले की स्थिति में बदलाव लाना। पहले की स्थिति और आज की स्थिति में आ जाने वाले अंतर को क्या कहते हैं? बदलाव। देखो राजनीति समझ गए, परिवर्तन समझ गए, समाज समझ गए, सामाजिक परिवर्तन समझ गए, तो सब समझ गए। तो क्या आपको इसके बारे में क्या है ये चीज़ लिखना बहुत आसान है। राजनीति में होने वाले परिवर्तन को राजनीतिक परिवर्तन कहते हैं, है ना। तो इसी प्रकार से हम इसके परिवर्तन को समझा सकते हैं। अब राजनीतिक परिवर्तन और सामाजिक परिवर्तन क्या था ये तो आपको समझ में आ गया होगा अच्छी तरह से। अब बात करते हैं भाई इसमें गांधी जी का दृष्टिकोण क्या था। तो देखो सबसे पहला इसमें हम लिखते हैं, इसमें हम अहिंसा, अहिंसा एक शब्द था जिसे गांधी जी ने समाज और राजनीतिक परिवर्तन लाने के लिए जोड़ा था। तो अहिंसा का मतलब क्या होता है वो समझो, ठीक है। देखो गांधी जी के अनुसार अहिंसा केवल व्यक्तिगत सद्गुण नहीं है, व्यक्ति का एक गुण नहीं है ये, अपितु यह एक सामाजिक सद्गुण, मतलब समाज में रहने वाले सभी का गुण होना चाहिए। समाज का नियम लोगों को आपसी व्यवहार में अहिंसा के प्रकट होने से होता है। अहिंसा के रूप को जीवन के किसी भी क्षेत्र में विशेष आवश्यकता अनुसार एक नीति के रूप में स्वीकार किया जाता है। देखो भाई अहिंसा का मतलब साफ साफ हम लोग कह सकते हैं बिना कुछ किए मारे पीटे काम करना, ठीक है। ये समाज का पूरा एक विचार होता है, ठीक है। इसको समझ गए। अब बात करते हैं उनका दूसरा दृष्टिकोण था सत्य। तो सत्य क्या, गांधी जी का कहना था कि सत्य की राह पे चलना भाई। तो गांधी जी के अनुसार समझो अब क्या कहते हैं कि सत्य एक आदर्श है जिसके जीवन के हर पहलू में अपनाया जाना चाहिए। सत्य का अर्थ होता है ईमानदारी, न्याय और निष्पक्षता। गांधी जी मानते थे कि सत्य की एकमात्र आधार जिस पर कोई भी मजबूत समाज खड़ा हो सकता है। अगर आप सत्य हैं, आप सही हैं तो कोई चीज़ कर सकते हैं, अगर आप गलत हैं तो कुछ नहीं कर सकते। इसलिए पहला दृष्टिकोण था परिवर्तन लाने के लिए सत्य, दूसरा सॉरी पहला ही अहिंसा, दूसरा सत्य, तीसरा इनका था शिक्षा। जो गांधी जी का मानना था कि राजनीतिक और सामाजिक परिवर्तन में शिक्षा का बहुत महत्व दिए थे। क्यों? क्योंकि उनका मानना था कि जब व्यक्ति शिक्षित होंगे तो हमारा देश विकास होगा। तीनों चीज़ समझो, अहिंसा, सत्य और शिक्षा, तीनों चीज़ समझ गए। अब आगे आता इनका बदलने के लिए आंदोलन भी आते हैं, सामाजिक और राजनीतिक परिवर्तन करने के लिए एक, इनके दृष्टिकोण से आंदोलन भी था, बहुत सारे आंदोलन था, लेकिन हम इसमें तीन आंदोलन को बता दिए। अगर इस आंसर को और बड़ा करना चाहते हैं तो ये तीन आंदोलन के बारे में डिफाइन कर दो, सत्याग्रह, असहयोग आंदोलन, दांडी यात्रा, इसी तरह बहुत सारे आंदोलन किए थे समाज को परिवर्तन लाने के। इनका दृष्टिकोण कैसे, मतलब ये किस तरह से देख रहे थे समाज कैसे बदलेगा, समा राजनीतिक परिवर्तन कैसे ला सकते हैं। देखो ये सब पॉइंट था, लिखना है, ठीक है। अब देखो गांधी जी एक ऐसा विचारक थे जो सबका कल्याण का बात करते थे, सबका कल्याण के बारे में बात करते थे। आगे देखो, हिंसा के स्थान पर अहिंसा को ये ज़्यादा श्रेष्ठ मानते थे, ज़्यादा अहिंसा का बात करते थे, ठीक है। और शत्रु के स्थान पर ये मित्रता और घृणा के स्थान पर ये प्रेम सबको सिखाते थे, प्रेम करना, ठीक है। आगे देखो कि गांधी जी का मानना था कि सभी व्यक्ति उच्च नैतिक विकास हो और सुधार करने के लिए सक्षम हो, इत्यादि। इसी प्रकार से हम इनके दृष्टिकोण का हम वर्णन, देखो इस तरह से इतना सारा आठ पॉइंट दृष्टि इनके दृष्टिकोण को वर्णन करो और इंट्रोडक्शन लिखो, परिचय लिखो, क्या है वो लिखो, इससे आपका छः से सात पेज भर जाता है, आपको बीस में अठारह मार्क्स मिलने की उम्मीद होती है। और निष्कर्ष भी लिख दो आधा पेज अपने से, है ना, लिख के अगर आप चाहते कि सही लिखे हैं कि नहीं चेक करवाना चाहते तो आंसर पिन करो, मैं चेक करूँगा, या तो टेलीग्राम में भेजो या तो व्हाट्सएप ग्रुप में भेजो, मैं चेक करके आपको बता दूंगा कि कौन सही है कौन गलत है। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।